Hello students, this is Sanju Thakur. Now welcome to Target Focus, one step towards success, best learning platform YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट्स, पिछला जो लेक्चर आया था 50 plus MCQ of general Hindi for HP police constable exam, वहाँ पर एक क्वेश्चन था स्वेच्छा। तो स्वेच्छा का आपको बताना था संधि विच्छेद। तो स्वेच्छा का संधि विच्छेद होता है स्व जमा इच्छा। तो वहाँ पर गलत हो गया था ये, वहाँ पर मैंने बता दिया था सु जमा इच्छा। तो होता है एमसीक्यू में गड़बड़ हो जाती है, ऊपर नीचे हो जाते हैं ऑप्शन। ये बताया था सुनील एचपी करके कमेंट आया था कि सर आपने स्वेच्छा का संधि विच्छेद गलत बताया है। तो बिल्कुल इस तरह ही स्टडी करिए आप। तो आज हम डिस्कस करेंगे general Hindi for HP police constable exam lecture number five. तो जो भी स्टूडेंट्स हमारे साथ आज नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी तक सबसे पहले पहुंच सके। तो कंटिन्यू करते हैं आज के इस लेक्चर को। तो आज हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे मुहावरे। मुहावरे में पहला है आँख का अंधा गांठ का पूरा, इसका मतलब होता है मूर्ख धनवान। अगला है आँख की किरकिरी होना, आँख की किरकिरी होना मतलब शत्रु होना। तो अगला है आँखों का तारा या फिर आँखों का प्यारा, आँखों की पुतली होना। तो इन सभी का मतलब होता है बहुत प्यारा होना, आँख का तारा मतलब बहुत प्यारा। तो अगला मुहावरा है आँखों का पानी ढल जाना। आँखों का पानी ढल जाने का मतलब होता है लज्जा रहित होना। ठीक हो गया, लज्जा रहित हो जाना। अगला है आंखें सेकना। आंखें सेकना होता है किसी की सुंदरता देख आंखें जुड़ाना। तो अगला मुहावरा है आंखें खुलना। आंखें खुलना मतलब सजग होना। तो नेक्स्ट मुहावरा है आंखें आना। आंखें आना मतलब होता है आंख में एक प्रकार की बीमारी होना। नेक्स्ट है आंखें चुराना। आंखें चुराना का मतलब होता है सामने आने से परहेज करना। आंखें चुराना यानी जी चुराना या फिर सामने आने से परहेज करना। आंखें गड़ाना। आंखें गड़ाना होता है दिल लगाना या फिर इच्छा करना। अगला है आंख लगना। आंख लगना होता है प्रेम करना या फिर आंखें चार होना वो भी होता है प्रेम करना। आंखें लड़ना वो भी क्या होता है प्रेम करना। अगला है आंख लगना। आंख लगना होता है ज़रा सी नींद आना। नेक्स्ट है आंख मारना। आंख मारना मतलब इशारा करना। नेक्स्ट है आंख रखना। आंख रखना मतलब होता है ध्यान रखना। नेक्स्ट है आंख में पानी रखना। आंख में पानी रखना होता है मुरब्बत रखना। तो नेक्स्ट है आंख फड़कना। आंख फड़कने का मतलब होता है सगुन उचरना। तो अब डिस्कस कर लेते हैं लोकोक्तियाँ और कहावतें। तो आज की पहली लोकोक्ति है आंख का अंधा नाम का नयन सुख। आंख का अंधा नाम का नयन सुख, इसका मतलब होता है गुण के विरुद्ध नाम। ठीक है, गुण के विरुद्ध नाम। तो अगला है आधा तीतर आधा बटेर। आधा तीतर आधा बटेर, इसका मतलब होता है बेमेल स्थिति।
अगला है आप भले तो जग भला, आप भले तो जग भला, इसका मतलब होता है स्वयं अच्छे तो संसार अच्छा। तो जो स्वयं अच्छे होते हैं उनके लिए जो है संसार मोस्ट ब्यूटीफुल होता है। तो नेक्स्ट है आम का आम गुठली का दाम, इसका मतलब होता है सब तरह से लाभ ही लाभ। ठीक है, आम के तो आम और गुठली के भी दाम। तो नेक्स्ट है आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास, इसका मतलब होता है करने तो कुछ आए थे और करने कुछ और लग गए। अगला है इतनी सी जान गज भर की जवान, इतनी सी जान गज भर की जवान, इसका मतलब होता है छोटा होना पर बढ़ बढ़ कर बोलना। नेक्स्ट है ईंट का जवाब पत्थर, ईंट का जवाब पत्थर से देने का मतलब होता है दुष्ट के साथ दुष्टता करना। नेक्स्ट है इस हाथ दे उस हाथ ले, यानी कर्मों का फल शीघ्र पाना। ठीक हो गया, इस हाथ ले, जो बिजनेसमैन होते हैं उनका यही स्लोगन होता है कि इस हाथ दे उस हाथ ले, मतलब कर्मों, कर्मों का फल शीघ्र पाने की इच्छा होती है। तो नेक्स्ट है vakyansh ke liye ek shabd। पहला वाक्य है जो अपनी बात से ना टले उसको बोलते हैं अटल। नेक्स्ट है ना टूटने वाला, ना टूटने वाला होता है अटूट। अगला है पदार्थ का सबसे छोटा इंद्रिय ग्राह्य विभाग या फिर मात्रा, उसको बोलते हैं अणु। नेक्स्ट है सीमा का अनुचित उल्लंघन, सीमा का अनुचित उल्लंघन होता है अतिक्रमण। अगला है जिसके आने की तिथि ज्ञात ना हो उसको बोलते हैं अतिथि। अगला है किसी कथा के अंतर्गत आने वाली दूसरी कथा उसको बोलते हैं अंतर्कथा। और नेक्स्ट है जो सबके मन को जानता हो उसको बोलते हैं अंतर्यामी। क्या बोलते हैं? अंतर्यामी। अगला है आवश्यकता से अधिक वर्षा उसको बोलते हैं अतिवृष्टि। नेक्स्ट है किसी कथन या बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना उसको बोलते हैं अतिशयोक्ति। जो बीत गया हो उसको बोलते हैं अतीत यानी पास्ट। नेक्स्ट है इंद्रियों की पहुंच से बाहर उसको बोलते हैं अतीन्द्रिय। नेक्स्ट है जिसकी तुलना ना की जा सके उसको बोलते हैं अतुलनीय। अगला है जो दबाया ना जा सके उसको बोलते हैं अदम्य। जो देखा ना जा सके उसको बोलते हैं अदृश्य। नेक्स्ट है जिसके समान दूसरा ना हो उसको बोलते हैं अद्वितीय। अगला है जो देखने योग्य ना हो उसको बोलते हैं अदर्शनीय। तो नेक्स्ट डिस्कस करते हैं विलोम शब्द। तो पहला विलोम शब्द है अकाल, अकाल का होता है सुकाल। अगला है अर्थी का विलोम शब्द होता है प्रत्यर्थी। अनैक्य का विलोम शब्द होता है ऐक्य। और अंत का विलोम शब्द होता है अनंत। और अंत का विलोम शब्द होता है आदि भी। और अंत का विलोम शब्द होता है प्रारंभ भी। ठीक हो गया, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर क्या बताया मैंने, अंत का अनंत। नेक्स्ट है अचर का क्या होता है विलोम शब्द, चर। अगला है अर्वाचीन का विलोम शब्द होता है प्राचीन। तो प्राचीन का और विलोम शब्द होता है आधुनिक भी। आधुनिक भी किसका विलोम शब्द है, प्राचीन का। नेक्स्ट है आहार का विलोम शब्द होता है निराहार। आवश्यक का विलोम शब्द होता है अनावश्यक। आर्द्र, आर्द्र मतलब गर्म, आर्द्र का विलोम शब्द होता है शुष्क, शुष्क यानी ठंडा। नेक्स्ट है आमिष का विलोम शब्द होता है निरामिष।
अगला है आग्रह। आग्रह का होता है दुराग्रह। नेक्स्ट है आसक्त का विलोम शब्द होता है अनासक्त। आधुनिक का विलोम शब्द पीछे डिस्कस कर लिया है। आधुनिक का क्या होता है? प्राचीन। आदि का होता है अनादि भी, आदि का होता है अंत भी। ठीक हो गया। नेक्स्ट है आगत का विलोम शब्द होता है अनागत और विगत भी होता है। आगत का क्या बताया? अनागत। नेक्स्ट है आश्रित का विलोम शब्द होता है निराश्रित। नेक्स्ट है आरोह का विलोम शब्द होता है अवरोह। अगला है आवृत। आवृत का होता है अनावृत। आस्था का विलोम शब्द अनास्था। आरंभ। आरंभ का क्या होता है? अंत। क्या होता है? अंत। तो अगला है आकुचन का विलोम शब्द होता है प्रसारण। क्या होता है आकुचन का? प्रसारण। तो नेक्स्ट डिस्कस करते हैं पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पहला पर्यायवाची शब्द है असुर। असुर का होता है दनुज, दानव, दैत्य, राक्षस, तमीचर, निशाचर, निशीचर, सुरारी, रजनीचर, यातुधान और इंद्रारी। अगला है अनिका। अनिका क्या बताना है आपको? पर्यायवाची शब्द। अनिका होता है कटक, दल, सेना, फौज, चमू, अनिकनी। ठीक हो गया। नेक्स्ट है आंख का। आंख का पर्यायवाची शब्द होगा दृग, नयन, लोचन, चक्षु, नेत्र, अक्षी। अगला है आकाश का पर्यायवाची शब्द। आकाश का होता है गगन, नभ, अंबर, व्योम, अंतरिक्ष, अनंत, आसमान, शून्य, पुष्कर, अभ्र, ध्रुव, तारापथ। आनंद का पर्यायवाची शब्द है सुख, हर्ष, प्रसन्नता, प्रमोद, उल्लास, आह्लाद। अगला है आम का पर्यायवाची शब्द। आम का पर्यायवाची शब्द होते हैं आम, रसाल, पिक बंधु, सहकार, अति सौरभ, आम्रफल। नेक्स्ट है आश्रम। आश्रम के पर्यायवाची शब्द है मठ, विहार, कुटी, अखाड़ा, संघ। नेक्स्ट है इच्छा के पर्यायवाची शब्द। इच्छा के पर्यायवाची शब्द होते हैं आकांक्षा, वांछा, अभिलाषा, मनोरथ, स्पृहा, चाह, कामना, इहा, वासना। तो आज के सेशन में इतना ही करते हैं। तो I hope so आप सभी को आज का सेशन पसंद आया होगा। तो नेक्स्ट सेशन कल मिलते हैं आठ बजे मॉर्निंग में। कल पक्का आठ बजे वीडियो आ जाएगी। तो बने रहिए target focus यूट्यूब चैनल के साथ।